Hey everyone, welcome back to my another hair colouring method. So आज सबसे पहले मैं आपको सफ़ेद बाल दिखा रही हूँ जो कि लाइव प्रूफ है। और आप अगर मेरे हेयर केयर या हिना वीडियोस देखते हैं तो आपको पता होगा कि मेरे क्राउन पोर्शन पे बाल सफ़ेद है और ये देखिए आपको क्लियर दिख सकता है। तो चलिए आज एक नया मेथड फॉलो करते हैं। सबसे पहले मैंने पानी लिया है एक से दो ग्लास और इसमें मैंने डाला है दो चम्मच चाय पत्ती, हमारे घर की रेगुलर चाय पत्ती, और इसी के साथ डाल रही हूँ दो चम्मच के करीब ही कॉफ़ी पाउडर। और अब हम पानी को उबलने देंगे। थोड़ा सा ज़्यादा पानी इसीलिए लिया है सो that ये अच्छे से उबलेगा तभी इसका इसमें पूरी तरह से फ्लेवर आएगा और ये रिड्यूस भी होगा। यहाँ अब मैं ऐड कर रही हूँ दो चम्मच ही रतनजोत पाउडर, जो कि बालों की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, कलर देने के लिए बहुत अच्छा है। आज का जो मैं ये पानी बना के तैयार करूँगी ये ना सिर्फ आपके बालों को कलर देगा बल्कि आपकी बालों को बहुत अच्छी शाइन और हेल्थ भी देगा। तो ज़रूरी नहीं है कि अगर आप मेहंदी लगा रहे हो तभी इस पानी को यूज़ करो, आप इसको वैसे ही बना के छान के रख सकते हो। अब मैंने डाला है यहाँ पे एक चम्मच कत्था पाउडर और एक चम्मच और डाल दिया, तो यानी मैंने दो चम्मच यहाँ पे कत्था पाउडर भी डाला है। अच्छे से मिक्स करूँगी। पानी थोड़ा सा अभी गर्म होना शुरू हुआ है, धीरे धीरे ये पाउडर सारे घुल जाएंगे। कत्था नेचुरली कलर देने का काम करता है और इजीली आपको ये पाउडर ना मिले तो पान वालों के पास भी कत्था मिल जाता है। अब फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे और इसको उबलने देंगे। ज़रूरत से ज़्यादा तेज़ करेंगे तो सारा का सारा मिक्सचर बाहर आ जाएगा। यहाँ मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा जटामासी की रूट्स। ये मैंने अभी रिसेंटली आपके साथ शेयर भी किया है जटामासी के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं और ये बालों की हेल्थ के लिए कितना अच्छा है। जो लोग बोलते हैं हिना लगाने से उनके बाल बहुत ही रूखे सूखे ड्राई या फिर हेयर फॉल हो जाता है, उनके लिए भी बहुत अच्छा है। तो इस तरह से देखिए पानी ये उबल रहा है। पाँच से सात मिनट तक इसको ज़रूर उबालिए और इसको रिड्यूस करिए। और जब ये आपको लगे कि रिड्यूस हो गया है तो फ्लेम को बंद करिए और कम से कम एक डेढ़ घंटे के लिए इसको रूम टेम्परेचर पे आने दीजिए। गरम गरम पानी से हिना को कभी मत घोलिएगा, नहीं तो उसका सारा का सारा कलर उड़ जाता है। अब मैंने लोहे का बर्तन लिया है और मैंने पानी को रखे हुए अप्रॉक्स एक घंटे के करीब हो गया है। अभी भी आप देख सकते हो कि धुआं निकल रहा है, बट ये हल्का सा वार्म ही रह गया है। अब मैंने अपने बालों की लेंथ के हिसाब से यहाँ पे हिना ली है और लोहे का बर्तन लिया है, जो कि ज़रूरी है। जब हम इतनी सारी चीज़ें यूज़ कर रहे हैं ना, तो कोशिश कीजिए कि आप हिना को लोहे के बर्तन में ही घोलें। अब जो मैंने पानी तैयार किया था उसको छान कर हम हिना को घोल लेंगे और इसको पूरी रात के लिए ढककर रख देंगे। यही सही तरीका है कि आप एटलीस्ट आठ से दस घंटों के लिए मेहंदी को घोल कर रख दें। और बस अब ये रेडी है, तो चलिए इसको छोड़ देते हैं। अगली सुबह अब जब आपकी हिना पूरी तरह से सारा का सारा असर ले चुकी है जो हमने पानी तैयार किया था उसके साथ, अब यहाँ पे मैं ऐड करूँगी दो चम्मच फिर से कॉफ़ी पाउडर। लास्ट में कॉफ़ी ऐड करने से पता नहीं क्यों लेकिन बालों में कलर बहुत अच्छा आता है।
तो मैं ज़्यादातर अपने हिना पैक्स में लास्ट में कॉफ़ी ज़रूर ऐड करती हूँ। तो इस तरह से मैंने यहाँ दो चम्मच कॉफ़ी पाउडर डाला और हमारी हिना लगाने के लिए बिल्कुल तैयार है। Safe and natural hair colour ready है। तो बाल मैं आपको पहले ही दिखा चुकी हूँ सफ़ेद, अभी फिर से और डीपली दिखा देती हूँ। ये देखिए, बाल मेरे एक साइड पे ना पूरी तरह से क्राउन पोर्शन में सफ़ेद हैं और इसीलिए मैं बीच बीच में हिना लगाती हूँ और आपके साथ शेयर भी करती हूँ। मैं मार्केट के कोई भी हेयर कलर यूज़ नहीं करती हूँ। ये आपको दिख रहा होगा बालों में, क्योंकि जब हिना हट जाती है तो उसका हल्का सा टिंट रह जाता है और बाकी जो सफ़ेद बाल है वो पूरी तरह से ग्रे हो जाते हैं। ये देखिए, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे। तो सर्दियाँ होने की वजह से मैंने काफ़ी टाइम से हिना नहीं भी लगाया है और जिस मेथड से मैं लगाती हूँ लगातार हिना अप्लाई करने की वजह से मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट्स भी मिलते हैं। जो लोग ये बोलते हैं कि हमारे बालों में हिना का कलर नहीं चढ़ता है, मैं उनको ये चीज़ बोलना चाहती हूँ कि एक बार में आपको डॉक्टर की दवाई भी असर नहीं करेगी, उसके लिए भी आपको वेट करना पड़ेगा। तो इस तरह से देखिए, आप रेगुलर लगाइए, हर हफ्ते लगाइए। अब तो मौसम भी थोड़ा खुल गया है तो आपके बालों में बहुत अच्छा पक्का कलर आएगा। नेचुरली मार्केट के कलर आप छोड़ सकते हैं। तो अभी मैंने हिना लगा लिया, इसको मैं तीन घंटे के लिए रखूंगी और शावर कैप या फिर पॉली बैग से आप इसको कवर कर सकते हो। खुले में छोड़ेंगे तो बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाएगा। और ध्यान रखिएगा, इसको सिंपल पानी से क्लीन करना है, शैम्पू नहीं करना। शैम्पू एटलीस्ट ऑयल लगा के 48 आवर्स के बाद करिएगा। तो कैसा लगा आपको आज का हिना पैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ किसी और बेहतरीन वीडियो के साथ। Bye bye.